हेलो फ्रेंड, आप सभी को राधे राधे Tanya Family Vlogs में आपका स्वागत है। आज आपको बड़े साइज़ का shopping bag banana बताऊंगी और इसका तरीका ना बहुत सिंपल है बनाने का और ये बन के भी बहुत अच्छा लगता है। तो वीडियो को आप पूरा देखेंगे तभी समझ में आएगा। तो ये देखो मैंने पीस को रेडी कर लिया है और इसमें मैंने दो तीन सिलाइयाँ लगा ली हैं और बीच में मैंने इसमें राइस बोरी का यूज़ किया है। आप चाहो तो फोम सीट का भी यूज़ कर सकते हो और पीछे की साइड मैंने साड़ी का यूज़ किया है। तो इस तरीके से इस पीस को मैंने रेडी कर लिया है और इसकी मैं आपको लंबाई और चौड़ाई बताऊंगी कितनी ली है मैंने। तो ये देखो अब मैं पहले इसकी चौड़ाई नाप रही हूँ। तो इसकी चौड़ाई है बीस इंची की। अब इसकी मैं लंबाई नापूंगी। इसकी लंबाई है अड़तीस इंची की। तो लंबाई चौड़ाई देखो मैंने आपको बता दी है। अब हमें क्या करना है, इस पीस को हमें फोल्ड कर लेना है। तो ये देखो मैंने बिल्कुल बराबर का सेंटर मिला के फोल्ड कर लिया है पीस को। तो यहाँ से जो बंद साइड है वहाँ से हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखो मैं निशान लगा रही हूँ। तो मैं ढाई इंची पे निशान लगा रही हूँ। ढाई इंची पे निशान लगा लिया। अब एक और लगा रही हूँ। ढाई बाई ढाई का हमें बॉक्स बना लेना है। तो ये देखो मैंने बॉक्स बना लिया है एक। तो इस तरीके से हमें दूसरा भी बॉक्स बनाना है दूसरी साइड पे। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से मैं एक और बॉक्स बना रही हूँ। तो ये देखो दोनों बॉक्सों पे मैंने निशान लगा लिए हैं। अब इनकी करेंगे हम कटिंग। तो कटिंग मैंने कर ली है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देखो मैंने पिन लगा ली थी कि पीस टेढ़ा मेढ़ा ना हो इसलिए। अब ये एक पीस मैंने खोल लिया है। अब खोलने के बाद यहाँ पे हम निशान लगाएंगे ऊपर की साइड से। तो यहाँ पे जो निशान लगाऊंगी वो मैं साढ़े तीन इंची पे निशान लगा रही हूँ। इस निशान को हमें सीधा लगा लेना है। तो निशान मैंने लगा लिया है। अब जैसे मैंने निशान लगाया वैसे इसकी मैं अब कटिंग कर रही हूँ। तो कटिंग भी मैंने कर ली है। अब कटिंग करने के बाद ये देखो मैंने इसमें ना पाइपिंग लगाऊंगी। तो मैंने ब्लैक कलर की पट्टी ले ली है दो, दोनों पीसों पे मैं पाइपिंग लगानी है। तो पाइपिंग मैं किस तरीके से लगाऊंगी वो मैं आपको लगा के दिखाऊंगी। तो ये देखो पीस को मैंने उल्टा कर लिया है। उल्टा करने के बाद यहाँ पे देखो मैंने इस पट्टी को भी रख लिया है ब्लैक वाली को, और इस तरीके से हमें इसमें सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई मैंने लगा ली है और उल्टी साइड से मैं इसलिए लगाती हूँ क्योंकि ना सीधी साइड हम जब पलटेंगे ना तो फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है, इसलिए मैंने उल्टी साइड से और सीधी साइड को देखो इस तरीके से हमें पीस को पलट लेना है। इसको पाइपिंग को, पाइपिंग मैंने देखो अब किनारे से हमें इस पर सिलाई लगानी है।
तो ये देखो किनारे से हमारी सिलाई इसमें अब लग चुकी है, पाइपिंग हमारी अटैच हो गई है। अब हमें दूसरे पीस पे भी सेम तरीके से अटैच कर लेंगे, जो हमारी पट्टी थी छोटी वाली। तो ये देखो दोनों पीसों पे हमने पाइपिंग लगा ली है। अब इसी पीस के बराबर की मैंने चैन ले ली है। तो देखो चैन को हमें इस तरीके से सीधा रखना है। तो ये देखो मैंने रख के अब इस पर हमें सिलाई लगानी है। जो सिलाई हम लगा रहे हैं वो किनारे से ही लगा रहे हैं। तो ये देखो एक साइड हमने चैन इसमें अटैच हो गई। अब दूसरी वाली भी हमें सेम तरीके से लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से रखा मैंने, अब इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो दूसरी वाली भी हमारी चैन अटैच हो गई है। अब चैन हमने इसमें अटैच कर ली। ये देखो पीछे की साइड से भी मैं आपको दिखा दे रही हूँ। अब इसमें हमें रनर डाल लेना है। तो रनर मैंने डाल लिया है। अब हमें क्या करना है इसको, देखो पीस को मैंने पलट लिया है, उल्टा कर लिया है पीस को। उल्टा करने के बाद ये पॉकेट बनाने के लिए मैंने कपड़ा लिया है। तो ये देखो कपड़ा जो हम नीचे से जो अटैच करेंगे ना, जो हमारे बॉक्स के हैं उससे ऊपर की साइड को हमें छोड़ना है। यहाँ पे देखो दो इंची का गैप मैंने छोड़ा है और यहाँ से हमें अब इसको सिलाई लगानी है चारों ओर से। तो ये देखो मैंने सिलाई लगा ली है, चारों ओर से कपड़ा अटैच हो गया है हमारा। अब मैं आपको ये सीधा करके दिखाऊंगी। सीधे की साइड से देखो हमारी पॉकेट रेडी हो गई है इसमें। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे पाइपिंग लगानी है सेम तरीके से ही। तो ये ना देखो मैंने इस तरीके से रखा और ये मैंने अटैच कर ली दोनों साइड पे पाइपिंग। ये देखो दोनों साइड हमारी पाइपिंग अटैच हो गई है। अब यहाँ पे हम तनी अटैच करेंगे। तो यहाँ पे देखो मैं आपको नाप के दिखा दे रही हूँ मैंने कितनी दूरी पे हमें अटैच करनी है, छः इंची की दूरी पे। तो दोनों साइड मैंने छः छः इंची पे निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे देखो हमें कहाँ तक गैप रखना है, दो इंची पे हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो यहाँ से यहाँ तक देखो जो मैंने आपको चौक से निशान लगा के दिखा दिया, यहाँ तक मैं तनी अटैच करूँगी। तो ये देखो तनी भी मैंने तैयार कर ली थी, डेढ़ इंची की चौड़ाई है। अब मैं आपको लंबाई नाप के दिखा रही हूँ तनी की कितनी है। तनी की लंबाई है पच्चीस इंची की। और इसमें भी मैंने बीच में ना राइस बोरी लगाई है। और ये देखो इस तरीके से हमें फोल्ड करना है तनी को। आप सीधी भी फोल्ड कर सकते हो, मैंने कॉर्नर बनाए हैं इसके, यहाँ तक हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखो दोनों साइड हमने तनी अटैच कर ली है, मैंने दोनों साइड आपको दिखा दी है। अब क्या करना है, जो हमारे बॉक्स कटिंग कर, करे हैं जो हमने, ये उनके लिए मैंने कपड़ा लिया है। ये देखो दो पीस मैंने लिए हैं कपड़े के ब्लैक कलर के। अब इनकी मैं आपको कपड़े की लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ कितनी है। तो साढ़े बारह इंची की इसकी लंबाई है अब मैं चौड़ाई नाप रही हूँ तो साढ़े बारह इंच की चौड़ाई है। तो साढ़े बारह बाई का हमारा ये पूरा पीस है। तो इसको मैंने एक बार फोल्ड किया, फिर दूसरी बार फोल्ड किया। अब ये हमें एक बार और फोल्ड करना है, ये तिरछा हमें। तो मैं आपको फोल्ड करके जो दिखा रही हूँ इस तरीके से। अब ये देखो हमें जो ऐसे मैंने फोल्ड कर लिया एक बार और, अभी ये मुझे एक बार और फोल्ड करना है। ये देखो मैंने ये चार बार फोल्ड, पांच बार फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पे ना मैं आपको एक बार निशान लगा के दिखा रही हूँ। यहाँ पे देखो हमें कितनी इसकी लंबाई चाहिए, तो ये छः इंची की इसकी हमें लंबाई है। तो यहाँ पे ना हम चौक से निशान लगा लेंगे। अब ये देखो इस तरीके से जहाँ हमारा जो निशान है कपड़े का फोल्ड का, वहाँ तक हमने निशान लगा लिया है। अब इसकी हमें कटिंग कर लेनी है। तो इस तरीके से कटिंग करनी ना कपड़े की हमारी गुलाई की शेप कटिंग हो चुकी है। तो मैं आपको ये देखो पीस मैंने खोल लिया है। अब इसमें से हमें दो पीस करने हैं। तो ये देखो इस तरीके से हमने इसके दो पीस कर लिए। अब जैसे मैंने पीस कटिंग किए है ना, वहाँ से मैं गुलाई वाली साइड से सिलाई लगा लूँगी। तो ये देखो आपको मैं सिलाई लगा के भी दिखा रही हूँ। तो सिलाई मैंने लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। अब इसको सीधा कर लेंगे फिर। तो मैं पहले कट लगा के फिर सीधा करूँगी इसे। आप इस पर प्रेस भी लगा सकते हो। प्रेस से क्या है थोड़ा अच्छा सा लुक आ जाएगा इसमें। तो ये देखो मैं अब सीधा कर रही हूँ इसको। तो ये देखो पीस को मैंने सीधा कर लिया है। अब ये इस तरीके से हमें पीस को रखना है। अब इसे मैं फोल्ड करूँगी। फोल्ड करने के बाद हमें बीच में निशान लगाना है। तो ये देखो निशान मैंने बीच में लगा लिया है। अब हमें बैग वाले पीस पे भी हमें बीच का सेंटर का निशान लगाना है। तो इसे मैंने फोल्ड कर लिया है। ये देखो इस तरीके से हम पूरे दोनों साइड से निशान लगा देंगे। तो निशान मैंने लगा लिया है। और फिर से इस पीस को मैं खोल लूँगी। तो ये देखो पीस मैंने खोल लिया है। अब ये निशान जो लगाया है ना बैग वाले पीस पे और जो हमने पट्टी पे लगाया है, इसको दोनों को मिला लिया है निशान को। अब यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है कॉर्नर से और मैं आपको पीस को उल्टा करके दिखा रही हूँ जैसे इस तरीके से मैंने सिलाई लगाई है। तो ये देखो सिलाई यहाँ लगा ली मैंने। अब यहाँ पे जो हमने बॉक्स कटिंग किए थे वहाँ पर भी मैंने इस तरीके से सिलाई लगा ली है। अब जो हमारा ब्लैक वाला कपड़ा है ये देखो इस तरीके से हमें बॉक्स फिर से कटिंग करने हैं। तो मैंने कटिंग कर लिए हैं, ब्लैक वाला कपड़ा हटा दिया है बॉक्सों पे से। अब इस पीस में देखो ऊपर की साइड पे हमने यहाँ पे ले लिया। अब इसमें हमें चैन अटैच करनी है। तो मैंने इसी पीस के बराबर की चैन ले ली है। अब चैन को हमें इस तरीके से रखना है। चैन को मैंने सीधी साइड से रखा है। अब किनारे से मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई एक साइड हमारी चैन अटैच हो गई। अब हम दूसरी साइड भी ऐसे ही सेम तरीके से अटैच कर लेंगे चैन को। तो इसी पीस में से हमें देखो पीस हटा लिया है मैंने चैन का एक।
अब दूसरी साइड में अटैच करूँगी चैन को। तो ये देखो इस तरीके से रख के दूसरी साइड अटैच कर लेंगे अब। तो दोनों साइड हमने चैन अटैच कर ली है। अब इसमें हम डालेंगे पहले रनर। तो ये देखो रनर मैंने ले लिया है। अब रनर भी मैंने डाल लिया है इसमें। अब इस पीस बैग को मैं उल्टा करूँगी। तो ये देखो बैग को मैंने उल्टा कर लिया है। अब चैन वाला पीस को देखो हमें इस तरीके से मिला लेना है, अच्छे से सेंटर मिला के। अब यहाँ पे देखो बिल्कुल चैन हमारी मिला ली है मैंने। अब यहाँ पे हमें सीधी सिलाई लगानी है। तो सिलाई मैंने लगा ली है। अब सेम तरीके से हमें दूसरी साइड भी सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे दूसरी साइड भी देखो इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली। अब यहाँ पे देखो हमने ये बॉक्स कटिंग किए थे, उनको इस तरीके से हमें सिलना है। तो मैंने आपको एक, एक सिल के दिखा दिया। अब दूसरा भी हमें सेम तरीके से सिल लेना है। तो यहाँ पे देखो दोनों बॉक्स हमने सिल लिए हैं। अब इसको हम सीधा करेंगे। अब हमारा shopping bag रेडी है। अब मैं आपको सीधा करके दिखा रही हूँ। ये देखो कितना प्यारा हमारा shopping bag लग रहा है। और नीचे की साइड देखो इस तरीके से हमने इसमें डिज़ाइन दी है, कितना प्यारा लुक आया है इस तरीके से डिज़ाइन देने पे। तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लग रहा है। और देखो मैं आपको पॉकेट भी दिखाती हूँ। और पॉकेट में हमने जो पाइपिंग लगाई है ना, उससे कितना लुक अच्छा आया है इस बैग में। तो ये देखो इसकी पॉकेट भी ना काफ़ी बड़ी है, तो हमारा बहुत सारा सामान आ जाएगा। अब मैं आपको दिखाऊंगी, ये देखो ना मैंने जो तनी लगाई है आपके, थोड़ी सी मैंने डिज़ाइन दी है तनी में भी मैंने लगाने में। अब दिखाती हूँ आपको अंदर की साइड से, इसमें भी हमारा बहुत सारा सामान आ जाएगा। आप कमेंट करके बताना आपको ये बैग कैसा लगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you. आप सभी को राधे राधे।